हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक देवोताल और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज हम आपको बताने जा रहे हैं। मिशन चंद्रयान-2 लॉन्च कर दिया गया है भारत के द्वारा। अंतरिक्ष में भारत ने लिखी है कामयाबी की नई इबारत। जी हां भाइयों, भारत ने 22 जुलाई 2019 को दोपहर के दो बज के तैंतालीस मिनट पर अंतरिक्ष की दुनिया में ऊंची छलांग लगा ली है। मिशन चंद्रयान-2 लॉन्च कर दिया है, अंतरिक्ष की दुनिया में भारत की ऊंची छलांग लगाई है तथा इसकी पूरी जानकारी हम आपको बताएंगे इस वीडियो में, तो वीडियो में अंत तक बने रहना। और जो हमसे जुड़ना चाहता है कोने में लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकता है। सब्सक्राइब बटन दबाते ही बेल आइकन जरूर दबाना ताकि मैं नई वीडियो देखा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। और भारत ने 22 जुलाई 2019 को दोपहर के दो बज के तैंतालीस मिनट पर अंतरिक्ष की दुनिया में ऊंची छलांग लगा ली है। श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से जीएसएलवी-मार्क तृतीय प्रक्षेपण यान से अंतरिक्ष यान चंद्रयान-2 को लॉन्च कर भारत ने दुनिया को अपने दमखम का परिचय दिखा दिया है। यह लॉन्चिंग पूरी तरह से कामयाब रही। चांद और पृथ्वी के बीच में 3,84,000 किलोमीटर की दूरी है। इस दूरी को पूरा करने में यान को कुल 48 दिन लगेंगे। उस दिन पर चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उतरेगा। चंद्रयान-2 चांद की कक्षा में पहुंचकर दो हिस्सों में विभाजित हो जाएगा। चंद्रयान-2 का एक हिस्सा कक्षा में और दूसरा हिस्सा चांद पर उतरेगा। चांद पर पहुंचने के बाद विक्रम लैंडर से लेकर प्रज्ञान रोवर चांद पर 14 दिन रहेंगे। वहीं सफल प्रक्षेपण के बाद मीडिया को संबोधित करते हुए इसरो चीफ डॉक्टर सिवन ने कहा कि चंद्रयान-2 की लॉन्चिंग हमारी सोच से भी बेहतर हुई है। चंद्रयान-2 टीम में शामिल सभी वैज्ञानिकों को बधाई दे दी है। चांद को लेकर ऐतिहासिक शुरुआत हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चंद्रयान-2 की सफल लॉन्चिंग पर देश को बधाई दी है। उन्होंने कहा कि ये पूरी तरह से स्वदेशी मिशन है और ये पल हमारे लिए गौरवशाली इतिहास से भी गर्वदार होगा। हम भारतीयों को अपने वैज्ञानिकों पर गर्व होगा। वहीं बात करते हैं 978 करोड़ की लागत इसकी है। इसमें 20 घंटे पहले जब चंद्रयान-2 का मिशन का काउंटडाउन शुरू हुआ था, तब से इसरो समेत पूरा इंडिया इस ऐतिहासिक पल का गवाह बनने के लिए बेताब था। अंतरिक्ष में अनुसंधान संगठनों के मुताबिक चंद्रयान-2 मिशन के प्रक्षेपण की रविवार शाम को छह बज के तैंतालीस मिनट पर उल्टी गिनती शुरू हो गई थी। चंद्रयान-2 परियोजना 978 करोड़ रुपए की है। उल्टी गिनती के दौरान रॉकेट और अंतरिक्ष यान तंत्र की जांच की गई थी और इनमें ईंधन भी भरा गया था। वहीं बात करते हैं जीएसएलवी एम के तृतीय। चंद्रयान-2 के साथ जीएसएलवी एम के तृतीय को भी पहले 15 जुलाई को तड़के दो बज के इक्यावन बजे प्रक्षेपित किया जाना था। हालांकि प्रक्षेपण से एक घंटा पहले इस तकनीकी में खामी पाए जाने के कारण इस प्रक्षेपण को स्थगित कर दिया गया था। इसरो ने बाद में 44 मीटर लंबे और लगभग 640 टन वजनी geo synchronise satellite launch vehicle mark तृतीय की खामी को दूर करके जीएसएलवी-मार्क तृतीय का उपनाम बाहुबली फिल्म के इसी नाम के सुपर हीरो के नाम पर बाहुबली रखा गया है। बाहुबली फिल्म जैसे नायक विशाल भारी भरकम शिवलिंग को उठाता है, उसी तरह रॉकेट भी 3.8 टन वजनी चंद्रयान-2 अंतरिक्ष यान को उठाकर अंतरिक्ष में ले जाएगा। उड़ान के लगभग 16 मिनट में 375 करोड़ रुपए का जीएसएलवी-मार्क तृतीय रॉकेट 603 करोड़ रुपए के चंद्रयान-2 को विमान को अपनी एक सौ सत्तर एक्स उनतालीस 120 किलोमीटर लंबी कक्षा में उतार देगा। इसरो अब तक तीन जीएसएलवी-मार्क तृतीय भेज चुका है। जीएसएलवी एम के तृतीय का उपयोग 2022 में भारत के मानव अंतरिक्ष मिशन में किया जाएगा। तो भाई इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, मिशन चंद्रयान-2 लॉन्च हो चुका है, जिससे भारत को सबसे बड़ी कामयाबी मिली है। इस पर नरेंद्र मोदी ने भी भारत के लिए बधाई दी है। तो भाइयों आपकी ये वीडियो कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो भाइयों हम आशा करते हैं हमारी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी भाइयों तक ये ब्रेकिंग न्यूज पहुंचे, इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं कोने में लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। सब्सक्राइब बटन दबाते घंटे के निशान जरूर दबाना ताकि मैं नई वीडियो लेकर आऊंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। तो वीडियो में आज इतना ही भाइयों, जय हिंद जय भारत।